हेलो एवरीवन, welcome back. तो ये MONDAY MORNING का टाइम है और मैं यहाँ पे ब्रेकफास्ट की तैयारी कर रही हूँ। और मैं मैं इस टाइम पे मॉर्निंग में हरी भरी में होती हूँ तब जब मेरे हस्बैंड को ऑफिस जाना होता है। और इस टाइम मैं क्या कर रही हूँ कि मैंने सोचा सबसे पहले मैं आटा तैयार करके रख लेती हूँ। तो मैंने आटा, आटे में क्या है, थोड़े से अजवाइन और थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करके इसको अच्छे से गूंथ लिया है और इसे तैयार कर लिया है। साइड बाय मैंने करेले जो हैं बिटर गॉर्ड, इसको वॉश करके सुखा के फिर मैंने थोड़ी देर के लिए नमक के पानी में इसे डिप कर दिया। इससे क्या होता है कि थोड़ा जो कड़वापन है थोड़ा सा कम हो जाता है, नहीं तो करेले कड़वे ही अच्छे लगते हैं, उनका टेस्ट वैसा ही अच्छा लगता है। क्योंकि नेचर ने जो चीज़ बनाई है जिस तरीके से, हमें उसे वैसे ही एक्सेप्ट करनी चाहिए। उसमें कुछ ना कुछ तो ऐसा बेनिफिट होगा जो हमें मिलता होगा। और यहाँ पे मैंने क्या किया, ऑयल गरम करके रख दिया है और साइड पे मैंने जो करेले थे उनको बॉईल कर लिया थोड़ा, ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैंने आ, इनको फ्राई करना शुरू कर दिया। इनको ज़्यादा डीप फ्राई भी नहीं करना है, थोड़ा शैलो शैलो फ्राई करना है। थोड़ा सा क्रस्ट आपको लगे कि आ गया है, थोड़ा सा गोल्डन से होने लग गए तो बस इनको निकाल लो, जैसे कि मैंने यहाँ किया है। और जो ग्रीन चिलीज़ हैं थोड़ा सा मैंने इनको भी ऑयल में सौते किया है। और साथ में ये दही ले लिया, क्योंकि मैं इस टाइम बना रही हूँ दही वाले करेले, जो मेरे हस्बैंड की डिमांड थी कि मुझे आज यही चाहिए। तो ये जो दही थी मैंने घर में ही तैयार की हुई है। और जो बचा ऑयल था उसमें से मैंने थोड़ा सा निकाल लिया, क्योंकि मुझे लगा कि ये थोड़ा सा ज़्यादा है। तो अब मैंने क्या किया, ऑयल को ऑयल में कुछ और चीज़ ऐड नहीं की है, सीधा दही इसमें ऐड कर ली। और इसको कॉन्टीन्यूसली स्टर करते रहना, नहीं तो द, दही का क्या हो जाएगा, वो कडल हो जाएगी और हमारी दही ख़राब हो जाएगी। तो इसीलिए हमें इसे कॉन्टीन्यूसली तब तक चलाना है जब तक कि इसमें बॉयल ना आ जाए। आ, इसमें एक बार बॉयल आ जाए उसके बाद हमें इसमें थोड़े से मसाले भी ऐड करने हैं। और बॉयल आने तक हमें बिल्कुल भी इसे छोड़ना नहीं है, इसे हमें कॉन्टीन्यूसली स्टर करते रहना है, जैसे मैं अभी कर रही हूँ कॉन्टीन्यूसली, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है इसे। आप बस इसमें बॉयल आनी, बस ये देख लीजिए इसमें बॉयल बहुत अच्छे से आ गई है। अब मैं क्या करूँगी, इसमें बिल्कुल थोड़ी सी हल्दी पाउडर जो है वो इसमें ऐड कर लूँगी ताकि इसमें कलर बहुत अच्छा आ जाए। और एक चम्मच सौंफ का पाउडर वो इसमें ऐड कर देना। और टेस्ट के अकॉर्डिंग ही नमक मैंने इसमें ऐड किया है, that's it. और मैंने इसमें अभी कुछ ऐड नहीं किया है। जब ये अच्छे से बॉयल हो रहा है, खौल रहा है ना, तो मैं थोड़ा सा वेट करके इसमें क्या है, जो मैंने करेले फ्राई करके रखे हुए थे वो भी इसमें मैं ऐड कर दूँगी। और जो कुछ बचा हुआ इंग्रेडिएंट है या बचा हुआ मसाला है, मसाला तो खैर हमें कुछ नहीं डालना है अब इसमें। मसाले में सिर्फ दो चीज़ ही डालनी है, हल्दी, और सौंफ का पाउडर और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यहाँ पे डालना है। एंड में हमें, मैं आपको बताऊँगी कि एंड में हमें इसमें दो चीज़ें और ऐड करनी है। अब मैंने इसमें आ, मैंने वेट किया और अब मैं इसमें करेले ऐड कर लूँगी। और अब मुझे इसमें क्या करना है कि इसे थोड़ी देर पकने देना है जब तक कि जो ये ग्रेवी है दही वाली ये थोड़ी सी कम हो जाए तब तक। और करेले और वैसे तो सॉफ्ट हो ही गए हैं, थोड़े से और सॉफ्ट हो जाए जहाँ तक मतलब चाहिए मुझे ग्रेवी इसकी। तो ये इसका फाइनल लुक है, फाइनल की मतलब बन के तैयार होगी। अब जो दो चीज़ों की मैं बात करी थी वो थी गरम मसाला, थोड़ा सा स्प्रिंकल किया है मैंने, और जो काला ज़ीरा होता है वो। और <laughs> यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ कि मेरे हस्बैंड का जो टिफ़िन है वो एकदम रेडी है। <laughs> पराठे, फ्रूट, सैलेड एंड सब्ज़ी। बहुत जल्दी जल्दी में सारा काम फिनिश किया है मैंने, क्योंकि मॉर्निंग में ये रहता है कि कहीं ये लेट ना हो जाए और इनका टिफ़िन ना रह जाए या इनका ब्रेकफास्ट ना रह जाए। वो मैंने आपको दिखा दिया, ये मंडे का था, मैं आपसे पूरे हफ्ते का शेयर करूँगी। और ये जो मैं है ना मंचिंग के लिए थोड़े बहुत बादाम और एक जो डेट है वो भी इसमें डाल दिया है। और होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, लाइक अच्छा लगा तो लाइक।